हेलो फ्रेंड्स, आप भी अगर बाहर की डाई, केमिकल की डाई लगा लगा के परेशान हो चुके हैं तो आज से आप उसको छोड़िए और घर की नेचुरल डाई लगाइए और हमेशा के लिए सफ़ेद बालों से छुट्टी पाइए। रिजल्ट आपके सामने आएगा। और फ्रेंड्स, अगर वीडियो हमारी थोड़ी सी भी अच्छी लगती है तो लाइक कमेंट्स ज़रूर करके बताइएगा, क्योंकि उससे हमारे को बहुत ही अच्छी हिम्मत भी मिलेगी और हमें और भी ज़्यादा अच्छी अच्छी वीडियो आपको हम देते रहेंगे, बनाने का मन करेगा। तो फ्रेंड्स, रिजल्ट आपके सामने है, तो हम बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिए कलौंजी। कलौंजी का कलर एकदम बहुत ज़्यादा काला होता है, बिल्कुल ब्लैक होती है जो कलौंजी होती है। तो ये हमारे बालों के लिए बहुत ही बेहतरीन चीज़ है, क्योंकि इससे हमारे बाल बहुत ज़्यादा काले होते हैं, मजबूत भी होते हैं। तो मैंने इसका पाउडर बना लिया था पीस करके, क्योंकि इसको बहुत ही बारीक तरीके से पीसा जाता है। तो यहाँ पे मैंने इसका बहुत ही बारीक पाउडर बना के रखा था। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो इसका पाउडर है वो हम डाल देते हैं इसके अंदर। यहाँ पे मैंने लोहे वाला तवा लिया है। आपको जब भी ये रेमेडी तैयार करनी हो तो लोहे का तवा ही यूज में करना है। यहाँ पे मैंने लिया है आंवला, रीठा, सीकाकाई, नीम के पत्ते, 4 चीज़ों का मैंने पाउडर लिया है, क्योंकि ये हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, पूरी तरीके से हमारे बालों को प्रोटीन देते हैं। यहाँ पे मैंने हल्दी ली है। हल्दी पाउडर हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और इससे जो हमारे बालों की डाई बनने वाली है वो तो एक ज़बरदस्त चीज़ होगी, जिसको आप एक बार लगाएंगे तो आपकी बालों की जो, अगर आपके बाल वाइट हैं तो बिल्कुल ब्लैक हो जाएंगे। कलर इतना अच्छा आएगा आपकी बालों की कि आपको कभी केमिकल की डाई यूज नहीं करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे मैंने इसको तवे को गैस के ऊपर रख दिया है। तो अब इसको हम अच्छे से सेक लेते हैं। इसके पूरे प्रोटीन हमें नहीं जलाने हैं, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा प्रोटीन होते हैं, तो हमें वो पूरे प्रोटीन चाहिए, क्योंकि हमारी सिर की जो स्किन होती है ना वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो जाती है केमिकल की डाई लगाने से। और बच्चों के अधिकतर बहुत ज़्यादा, अब तो बहुत ज़्यादा वाइट बाल होने लगे अब के बच्चों के, छोटे छोटे बच्चों के भी तो हो जाते हैं ना। तो उनके लिए हमें क्या करना चाहिए, तो उनके लिए हमें घर में ही कुछ ऐसी चीज़ लगानी चाहिए जिससे उनके बाल बिल्कुल नेचुरल तरीके से काले दिखें और बाहर की जो केमिकल की डाई होती है उनसे बचें, क्योंकि बच्चों की स्किन तो बहुत ज़्यादा नाजुक होती है ना, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होती है, तो उनको तो बहुत ज़्यादा इन चीज़ों का सामना करना पड़ता है, क्योंकि हमारी स्किन के लिए ये बहुत ज़्यादा ख़राब होती है केमिकल की जो डाई होती है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सीख चुका है, इसके पूरे जो प्रोटीन है नहीं हमें जलाने हैं। तो मैंने गैस को बंद कर दिया था। तो अब इसको वैसे ही हम सेक लेते हैं बिना गैस को जलाए, क्योंकि तवे का फ्लेम थोड़ा सा गर्म होता है, तवा का तापमान होता है जो गर्म होता है।
तो फ्रेंड्स, ये बड़ों के और बच्चों के सभी के काम आने वाली चीज़ है। और अपने बालों की तो हम सभी केयर भी करते हैं और बालों से हमारी सुंदरता भी दिखती है, क्योंकि बाल जब ख़राब वाइट दिखते हैं तो बहुत ही गंदे दिखते हैं। अगर उम्र से पहले ये चीज़ दिखती है तो बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं लगती है। तो फ्रेंड्स, इनको किस तरीके से हमें बालों को ब्लैक करना चाहिए और बच्चों को, बड़ों को, सभी को ये चीज़ यूज में भी लेनी चाहिए, क्योंकि बाहर की जो केमिकल की डाई होती है ना, वो हमारी स्किन को ख़राब कर देती है। उससे हमारी जो स्किन के बाल हैं ना, उड़ना भी स्टार्ट हो जाते हैं, खुजली हो जाती है, इन्फेक्शन हो जाता है, बहुत सारी दिक्कत हो जाती है। यहाँ पे मैंने इस पाउडर को कटोरी में डाल दिया है और यहाँ पे देख सकते हैं विटामिन सी की मैंने कैप्सूल लिया है। ये हमारे बालों के लिए प्रोटीन से भरपूर होती हैं, तो बहुत ज़्यादा प्रोटीन मिलता है। हमारे बालों की जो स्किन होती है, कोई भी इससे साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। तो फ्रेंड्स, मैंने इसको डाल दिया है। अगर फ्रेंड्स आप कमेंट्स करके बताएंगे तो हमारे को भी उस चीज़ की हिम्मत भी मिलेगी और हमारे को भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा कि आपने हमें कमेंट्स करके बताया कि वीडियो हमारी अच्छी लगी, आपको पसंद आई आपको। अगर आप जब इसको यूज में लेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा इसका रिजल्ट भी मिलेगा। तो यहाँ पे मैंने इसमें तेल डाला है। तो इस तरीके से सबसे पहले तो हम इसको मिक्स करना है, इस तरीके से अच्छी तरीके से मिलाना है ताकि ये बहुत ही अच्छी तरीके से डाई हमारी तैयार हो जाए। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हैं बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स हो चुकी है ये, क्योंकि आप लोग भी जब भी आप अच्छे कमेंट्स करते हैं तो हमारे को भी अच्छा लगता है और हमारा मन करता है कि व्यूवर्स के लिए हम अच्छी अच्छी वीडियोस बना के दिखाएं। तो यहाँ पे रिजल्ट अभी आपको सामने दिख जाएगा कि अच्छा भी बनाया कि नहीं बनाया। तो यहाँ पे हम थोड़ा सा आपको देख लगा के मैंने ट्राई किया है कि अच्छा रिजल्ट है कि नहीं अच्छा रिजल्ट है इसका, क्योंकि सामने कोई भी चीज़ हो सामने दिखानी चाहिए। तो यहाँ पे मैं रिज़ल्ट आपको सामने दिखाती हूँ कि ये वैसे ही दिख रहा है डाई जैसा, कि ये थोड़ा इसका कलर भी डाई जैसा बना है, आया है, ये नहीं छूटने वाला है। तो आप देखना कि ये अच्छा भी एक नहीं है। तो यहाँ पे मैंने पानी लिया है और यहाँ पे जो मैंने ऊपर लगाया था उसको मैंने निकालने की कोशिश कर रही हूँ बहुत ज़्यादा, पर वो नहीं निकल पा रहा है। देख सकते हैं रिज़ल्ट आपके सामने दिख रहा है। कई लोग तो बोलते हैं फेक वीडियो बनाते हैं, तो यहाँ पे मैं आपको रिज़ल्ट आपके सामने दिखा रही हूँ कि कितना अच्छा रिज़ल्ट है, नहीं छूट पा रहा है। देख सकते हैं बिल्कुल भी इसका कलर है एकदम ब्लैक हो चुका है, जैसे डाई का हो जाता है। तो रिज़ल्ट आपके सामने है फ्रेंड्स। अगर आपको थोड़ी सी भी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक और कमेंट्स करके ज़रूर बताना, और आप जब इसको ट्राई करेंगे तभी आपको मालूम चलेगा कि कितना बेहतरीन, कितना अच्छा इसका रिज़ल्ट है। रिज़ल्ट आपके सामने है, देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। तो।